10.3.3 उपनिवेशवाद एवं उसका प्रभाव एक बार जब यूरोपी देशों का अफरीका पर कबजा हो गया तो उन्होंने इस भूभाग को भी अपने हितों के अनुसार बदलना शुरू किया इन बदलाओं ने पूरे अफरीका में रहने वाले समुदायक के जीवन पर निडायक धंक से असर किया पशुपालक समाज एवं उपनिवेशवाद उपनिवेशी शाषन से पहले विशाल खांस के मैदानों पर मसाई जनजाती के लोग मुख्यता पशुपालन करते थे इसके पश्चा दोनों ही देशों ने इन घास के मैदानों पर खेती को प्रोचाहित करना शुरू किया जिससे लगभग 60% चारा गाह पर अब मसाई अपनी पशों को चरानी के लिए नहीं जा सकते थे मसाई समुदाय धीरे धीरे उन इलाकों तक सिमट गए जहां ना तो अच्छा चारा मिलता था और ना ही वर्षा होती थी पहले पशुपालन के द्वारा मसाई लोग किसानों से ज्यादा सुखी संपन होते थे लेकिन बदलती परिस्थिती में उनकी हालत ज्यादा खराब हो गई अफ्रिका के अन हिस्ते में भी पशुपालक समुदाय इसी तरह की इस्थितियों का सामना कर रहे थे खनिश क्रांती एवं आफ्रिका सन 1867 में वरतमान दक्षिन ओफ्रिका में हीरे की पहली खान मिली और सन 1886 में सोनी की खानों का पता चला पता चलते ही हजारों गोरे लोग अपनी तकदीर आजमाने इस इलाके में आकर बसने लगे हीरे का पता चलते ही इस भुभाग में सद्यों से रहने वाले आदिवासियों वं पहले से ही रह रहे बोवर समुदाय के जमीन पर बिटिक शाषन ने कबजा कर लिया बोवर अफरीका में रहने वाले डच किसानों को कहा जाता है जो सत्रवी सदी में यहां बसे थे हीरे के खानों से हीरा निकालने के कारे में बहुत से मजदूरों के आवशक्ता थी उस समय तक अफरीका में रहने वाले आदिवासी मजदूर जैसी वेवस्था में नहीं ढले थे और मुख्यता खेती या पशुपालन के जरिये अपना भरण पोशन करते थे इन आदिवासियों को मजदूर के रूप में काम करने है तो विवश करने के लिए अपनी वेशिक शाशन ने ग्रिय कर लगाया इस करके लिए पैसे कमाने के लिए एक वेस्क को लगभग तीन महिने मजदूर का काम करना पड़ता था फलता इस्थानी आबादी की एक बहुत बड़ी संख्या अपनी खेती बाड़ी छोड़ कर इन खानों में काम करने लगी अब हीरे और सोनी की खानों के आस पास मज़दूरों की एक बड़ी संख्या निवास करने लगी इन मज़ूरों के अलावा एक बड़ी संख्या में यूरोपी आबादी भी रहती थी जो मुखेता इन खानों के प्रबंधन और विक्रजमन्धी कारियों में लगी रहती थी इन सब के कारण दक्षिन अफरीका में नगरों का विकास हुआ सोनी की खानों के साथ विक्सित हुआ एक ऐसा ही नगर जुहांसबर्ग है जो आज भी दक्षिन अफरीका का सबसे बड़ा शहर है इन शहरों में यूरोपी आबादी और अफरीकी आबादी के लिए अलग-अलग बसाहट बनाए गई और भिन-भिन नियम बनाए गए अफरीकी लोगों के साथ भेदभाव करने वाली रंग-भेद नीती में इन नगरों की अलग-अलग विवस्था का भी योगदान माना जाता है कांगों में रबड की खेती और स्थानी समुदायों का नरसंहार बेलजियम का शाशक लियोपोल्ड दृती अफरीका में अपनी निजी जागीर बनाना चाहता था उसने सन 1889 से 1882 में कांगों के जनजाती सरदारों से चल कर कई संधिया की जिनके आधार पर उसने कांगों में 23 लाख वर्ग किलोमीटर भूभाग पर कबज़ा कर लिया या बेलजियम से करीब 80 गुना जादा बड़ा चेत्र था या उसकी निजी सम्पत्ती थी लियोपोल्ड ने आदेश दिया कि कांगों के सब लोग जंगलों से रबड, हाती दात आदी लाकर सरकार को निरधारित कीमतों पर देंगे जो अपने हिस्से का रबड नहीं देगा उसे मार डालने या हाथ काटने के आदेश थे लोगों से राजा के लिए समान एकत्रित करने का ठेका कई कमपनियों को दिया गया था इन कमपनियों ने वहां के मूल निवासियों के साथ कुरूरता की एक नई मिसाल कायम कर दी अगर कोई स्थानी वेक्ती निश्चित मात्रा में रबड नहीं ला पाता था तो वे उनका हाथ काट देते थे माना जाता है कि कम से कम सौ लाग कांगो आसी इस अत्याचार के कारण मारे गए अंत्ता इस व्यवस्था को सन 1908 में समाप्त किया गया और कांगो का शाषन बेलजियम के संसद ने अपने हाथों में लिया